जो व्यक्तित जागरित होता है उसका मुसीबत कुछ नहीं कर पाती तो चीन में एक आदमी था किसी गाओं में उसके पास एक बड़ा नायाब घोड़ा था जिस देश में ऐसे राजा रहे हूं सिक्छा ही तो दीजर विक्रमा दित की अगर आपने पहली कहानी सुनी हो वेताल पत्चीसी पहली कहानी तो मैं वो कहानी सुना रहा था कि कैसे जो व्यक्तित जागरित होता है उसका मुसीबत कुछ नहीं कर पाती बहुत बड़ा नियम है जागरिती सर, होश में रहना बहुत बड़ा नियम है तो चीन में एक आदमी था किसी गाओं में उसके पास एक बड़ा नायाब घोड़ा था बहुत नायाब मैं लब हवा से ज़्यादा स्पीड थी घोड़े की तो उस देश के राजा ने उस आदमी को भुलाया का तुम अपना घोड़ा मुझे दे दो तुमको मैं मुह मांगी की मत दूँगा आदमी ने गहा कि सरकार घोड़ा तुना बेचेंगा अरे लोगों ने समझाया कि पागल हो तुम के करो गोड़े का अरे इतना पैसा राजा तुमको देरा बेश दो अरे उसने का यार तुम लोग क्यों मेरे पीछे पढ़े हो जाओ अपना काम करो हम नहीं फाइदा ले रहे ना जाओ एक दिन क्या हुआ घोड़ा भाग गया अब जब घोड़ा भाग गया तो गाओं के लोग आए हसने लगे कहिन देखा हम तुम से पहले ही कहिते थे तुम समझे नहीं रहते हमारी बात को अरे उसने का बड़ा भाई घटना सिर्फ इतनी है कि घोड़ा भाग गया है बस इसमें ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है वो चला गया तो चला गया मैं क्या करूँ जब आजी पागलो तुम नुक्सान हो गया वहले कोई नुक्सान नहीं हुआ 10-15 दिन बीता एक दिन गोड़ा वापस आ गया और अपने साथ 20 घोड़े और लाया अपनी तरह के गाओं वाले फिर आये काई बेटा तुम बहुत चालाक आदनी हो तुमको पता था कि कुछ कांड करने गया है बड़ा बढ़िया यार तुम तो बड़े फाइदे में हो य आया गटना बस इतनी है इसमें बहुत ज्यादा खुशी होने की कोई बात नहीं है पड़ोसी राज ने उस राज पर हमला कर दिया अब जो नौए घोड़े आए थे उसमें से एक घोड़े को इस किसान का बेटा ट्रेन कर रहा था घोड़े से गिरा उसका दोनों पाय तू करना चाहता होगा अच्छी बात है जाने दो उसी वक्त पड़ोसी राज ने इस राज पर हमला कर दिया गाओं के जितने भी जवान लड़के थे सब सेना में बुला लिए गए सिर्फ किसान का बीटा बचा क्योंकि उसके पै टूटे हुए थे इस दुनिया में खासकर इस देश में 95% लोग उस चीज के बारे में सोचते हैं जो उनके हाथ में है ही नहीं क्या फल सर आपको पता ही नहीं कल क्या होने जा रहा है तो जब हमें कल का पता ही नहीं तो हम आज में रहें और जितने लोगों ने अपने आज को सुधारना शुरू किया, उनका कल बेहतरीन हो गया क्योंकि जो कल के बारे में सोचते हैं, वो आज कुछ करी नहीं पाएंगे और जो पास्ट के बारे में सोचते हैं, वो कुछ करी नहीं, दो लोग निश्करी है जो कल के बारे में सोचते हैं वो तो थोड़ा बहुत कुछ करेंगे भी लेकिन जो पास्त के बारे में सोचते हैं हमारे पिताजी गवर्णर थे रहे होंगे बहुत लोगों के पिताजी गवर्णर थे देश विश्यम परिस्तिती से गुजर रहा है कोई बात नहीं सर धरती है पृतिवी है ऐसी चीज़े आती रहती है इतिहास जब लिखा जाएगा तो लिखा जाएगा कि जब कोरोना का संकट आया तो भारत के हर नागरिक ने एक योद्धा की भूमी का निभाई इतिहास अब ये ना लिखा जाए कि महमूद गजनी आया तो भारत के लोग भाग गए अब जब इतिहास लिखा जाए तो अब ये लिखा जाए कि जब कोरोना का संकट पैदा हुआ तो भारत देश का हर नागरिक योद्धा बनकर खड़ा हो गया यह हमारे दुश्मन उल्जाना चाहते हैं यह इनकी गल्ती उनकी गल्ती तो है मानी सी बात है गल्तियां तो की है सरकारों ने की है पार्टियों ने की है दलों ने की है नेताओं ने की है गल्ती तो है लेकिन इस वक्त ध्यान भटकाने का नहीं है सर जिस देश में ऐसे राजा रहे हूँ सिक्षा ही तो दीजर विक्रमादित की अगर आपने पहली कहानी सुनी हो वेताल पत्चीसी पहली कहानी पहली कहानी विक्रमादित जाता है सोचिए क्या सिक्षा देने का तरीका था हमारे देश में कहानी सुनाकर संदेश देना उस देश में ऐसी किताबें छपने लगी जिन से कोई मतलब ही नहीं किताबें तो किसी को भी महान बना दे बशरते वो आपसे बात करने लगे किताबें जल्दी किसी से बात नहीं करती हैं पढ़ते बहुत लोग हैं बात वो दुनिया में बहुत कम लोगों से करती है, बोलती है किताबे सर, और एक बार किताबें आप से बात करने लगी, कंडीशन क्या है, किताब आप से बात करेगी, मन शान्त हो जाए, यासे आप किताब पढ़ रहे हैं, और आपका पीछे का मन बढ़ बढ़ आ रहा है, कह तो कहीं और बैट हैं, इतनी sensitive होती हैं कितावे, इसलिए भारत देश में हम जब किताब से पैर लग जाता है, तो हम उसे उठा कर अपने मत्थे पे लगाते हैं, इसका भी मजाग उड़ाया गया इसका भी मजाग उड़ाया गया यार तुम लोग तो किताब उठा के सर से लगाते हो, बिल्कुल सर जिससे किताबें बात करने लगें और एक ही शर्थ है किताबों की बात करने का अगर आपका मन शांत है और आप सिर्फ उनहीं से बात कर रहे हैं तब वो आपको जवाब देंगी पलट कर और अगर आपका मन शांत नहीं है आप पढ़ते रहे हैं जितना आपको पढ़ना है एक लाइन कई बार मेरे पास स्टूडेंट आए NCRT को चार बार पढ़के रंग चुके हैं नीले रंग से पीले रंग से लाल रंग से रंग चुके हैं लेकिन पता कुछ भी नहीं लेकिन हमारी जो सिक्षा पद्द थी कहानी कहानी विक्रमादित जाते हैं बर्गत के पेड़ पर लाश को उतारते हैं अपने कंदे पर रखते हैं लाश उन्हें कहानी सुनाना शुरू करती है अब सोचिए सर इस कहानी का मकसद क्या है सुनिए कहानी और उसका मकसद लाश उन्हें कहानी सुनाना के सुरू करती है कि एक आचारे थे उनकी बड़ी खुशूरत सी बेटी थी आचारे के तीन शिष्य थे अब देखिए क्या तरीका था पढ़ाने का संदेश देने का यह पस्चिम के लोग कहते हैं तुम लोगों ने सिर्फ कहानिया लिखी उन कहानियों में बाबुजी ऐसी ऐसी बाते लिख दिये ना कि समझ जाओ गए तो जिन्दी की बदल जाएगी इतने अमीर हो इतना समरिद्धी भौतिक समरिद्धी पा चुके हो लेकिन ध्यान करने भारत ही आते हो बाबा रांदेश जी को मैं बड़ा प्रडाम करता हूँ बड़ी मैं उनकी इज़त करता हूँ और जब भी मैं उन्हें देखता हूँ कोमोडिटी ही नहीं है बेच रहा है और हम हिंदुस्तानी हम उनका मजा कोड़ाते हैं आप उनसे असहमत है वो एक अलग बात है हो सकता है आप उनकी राजनीतिक विचारधारा से असहमत हो बहुत अच्छी बात है सर मैं अपसा बार बार कहता हूँ कि मतभेद का मतलब मनभेद कभी नहीं होता सर आप मेंसे बहुत सारे घरों में आप नौनवेज खाते हैं आपके माता जी नहीं खाती आपके पिता जी नहीं खाते तो इसका मतलब दुश्मनी सर बिलकुल नहीं दुष्मनी जब भी होगी तो जब इंटरेस्ट खत्रे में पॉड़ेगा तब दुष्मनी होगी बेवकूफ जो है जो बेवकूफ है समाज में वो मतभेद पे मनबेद कर लेता है कि यह महजजित में जाते हैं अरे तो पूजा करने जा रहा है ना यह मंदिर में जा रहा है जाने दो तो लाश्ने विकरमा दित्त को कहानी सुनानी शुरू की कि एक गाउं में एक आचारजी रहते थे उनकी बड़ी खुबसूरत बेटी थी और उनके तीन सिश्ष थे और तीनों उस लड़की को बहुत प्यार करते थे और तीनों बड़े योग्य थे अचारजी को भी लगता था कि यार योग्य तो तीनों है लड़की को भी लगता था कि योग्य तो तीनों है तो शादी किससे करूँ बाप और बेटी दोनों बड़े कंफ्यूज थे कि विवाह किससे किया जाए और जब लड़की ये सुनिश्चित नहीं कर पाई कि विवाह किससे किया जाए तो एक दिन लड़की ने आत्महत्या कर लिया अब जब लड़की ने आत्महत्या कर लिया तीनों बड़े निराश हुए गए उसका दासंसकार किया तो एक शिश्चित तो तुरंट सन्यासी बन गया वही धूनी लगा लिए उसने उसकी कबर के पास कि बस अब जीवन में कुछ करना ही नहीं जिसको मैं प्रेम करता था वो बचा ही नहीं तो अब जीवन में कोई सार नहीं अब सिर्फ तपस्या करनी है और तपस्या करके ही जीवन को त्याग देना है दूसरा दूसरा फकीर बन गया हुम ने लगा देश विदेश में उसे पता था कि हिंदुस्तान में कुछ संथ हैं जो फिर से जीवित करने का मंत्र जानते हैं लगा वो उन संतों को खोजने जो फिर से जीवित करने का मंत्र जानते थें तीसरा जो उसमें था वो डेली जाता था उस मिर्थ शरीर पे मसाला लेप लगाता था साफ करता था फिर उसे वहीं रख देता था अब यह सिलसला कुछ वर्षों तक चला दो-चार वर्षों तक चला तो जो घूम रहा था चारो तरफ फकीर बन गया था मंत्र की तलाश कर रहा था पुनर जीवन देने के मंत्र का जो तलाश कर रहा था उसे एक दिन कुछ महत्मा लोग मिल गए वो उस मंत्र को जानते थे उन्होंने उसने उनकी सेवा की उन्होंने उसे वो मंत्र सिखा दिया जैसे उसने मंत्र सीखा और भगा वापस गाओं की तरफ और वापस आकर उसने उस यूती को फिर से जिन्दा कर दिया जब उसने फिर से जिन्दा कर दिया तीनों दावेदार फिर ख़़े हो गए और अब तो यूती और सुन्दर हो गई तब उस वेताल ने विक्रम से पूछा कि विक्रम बता कि अब लड़की को किस से विवाह करना चाहिए अगर तेरे मन में उत्तर आ रहा है और तू जवाब नहीं देगा तो तेरे सर के टुक्ले-टुक्ले हो जाएंगे और अगर तूने जवाब दिया तो मजुद तुझे छोड़कर चला जाओंगा विताल ने का कि अगर तूने अगर तेरे मन में जवाब आ रहे हैं है और ये नैचुरल प्रकृति है हमारे सामने जब भी कोई परिस्थिती होती है एक सवाल ऊच्वाब मन में आाता कि ये कर ले आर अच नैचुरल प्रकृति है नाचुरल जवाब आना ही तो विक्रम बेताल ने कहा कि देख विक्रम, अगर तेरे मन में जवाब आ रहा है और तुने मुझे नहीं दिया तो तेरे सर के टुकले-οह जाएंगे, और अगर दे दिया, तो मैं चला जाओंगा. कि योग्य आदमी है योग्य हो मन में परिश्टिती बन रही है तो जवाब आएगा तो विक्रमादित्य ने जवाब देना शुरू किया कहा जो मंत्र सीख कर आया और जिसने पुना जीवन दिया वो पिता तुल्ले है जीवन देना का काम किसका है पिता का क्या दर्शन है सर जीवन देने का काम किसका है पिता का तो जिसने मंत्र सीख कर जीवन दिया वो पिता तुल्ले है उससे विवा नहीं होगा जिसने उस शरीर की सेवा की चार साल तक वो पुत्र का धर्म है सेवा करना पुत्र का धर्म है वो भी बाहर हो गया जिसने अपनी ही जिंदी की दाओं पे लगा दी यही प्रेम की कसोटी है विवा उससे होना चाहिए यह था शिक्षा देने का तरीका और जैसे ही विक्रमा दित्न ने जवाब दिया वेतालोड चला कि तुने बोल दिया विक्रम यानि अब सुनिए इस कहानी का दूसरा उद्देश क्या है मौन परम की जो प्राप्ति होगी वो मौन में होगी साइलेंस में होगी इसलिए हिंदुस्तान में एक वर्ड है मुनी मुनी मतलब जो मौन हो गया हो परम की जो प्राप्ति होगी परम की पच्चिस बार विक्रम जाता है, 25 बार विताल उससे सवाल करता है, 25 बार वो जवाब देता है, और विताल हमेशा निकल जाता है, और जब अंतिम बार विक्रम चुप हो जाता है, ये थी भारत की सिक्षपद्धती, मैंने कहा ना, अगर आप पीछे पलट कर देखें भारत क तो तो कभी-कभी आपना कि यार इतने महालों कैसे पंआ हो तब तो यार ये माई इंटरनाशनल नहीं था टबzip तो हैं तो रियान इंटरनाशनल लेधा तो गाव में तर अजम सर in जा मटना मतलब यह है कि हम अंग्रेज हैं हम तुम्हारे बच्चों अंग्रेज बनाएं अंग्रेजी सीखना पूरी बात नहीं सर किसी भी भाषा को सीखना पूरी बात नहीं है कि लेकिन अपनी शंश्कृति को समझे बिना अगर अगर हमारी अगुला जासर!